जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है बेस्ट एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर। CRPF head constable ministerial, CISF head constable tradesman और SSB TRADESMAN की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए एक और महत्वपूर्ण प्रैक्टिस क्लास लेकर हाजिर हो चुका हूं और सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम से रिलेटेड है और प्रीवियस ईयर में ये सारे के सारे क्वेश्चन पूछे गए। तो बिल्कुल दोस्तों, इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में आए होंगे, पिछले जो एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं और बार बार जो क्वेश्चन रिपीट होते हैं। दोस्तों ये क्लास लेने के बाद में आपको खुद को पता चलेगा कि आखिर एग्जामिनेशन में क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं। तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा भाई, जितने भी बच्चे देख रहे हैं, काफी महत्वपूर्ण क्लास आप लोगों के लिए, सारे के सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है। और अगर आपने अभी तक क्लास ज्वाइन नहीं की है सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल के लिए तो वर्दी बैच आप लोगों के लिए आ चुका है। काफी बच्चे कमेंट करते हैं कि सर इतने कम समय में कैसे तैयारी कर पाएंगे। ये पूरा का पूरा बैच आप लोगों को रिकॉर्डेड मिल रहा है और 20 दिन में आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। अपने घर पे बैठकर भी आप सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल के 20 दिन में दोस्तों आप अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। लेकिन ये टारगेट आप लोगों को बनाना होगा क्योंकि इसमें सारे टॉपिक सब्जेक्ट वाइज आप लोगों को दिए गए, आठ टीचर आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, तो आप लोगों के लिए काफी अच्छी व सुनहरी वैकेंसी इस बार 20 दिन में आप लोगों को नौकरी मिल जाएगी। मैं विश्वास दिलाता हूं, जिस दिन आप लोगों का रिजल्ट आएगा काफी बच्चे ऐसे होंगे जो कमेंट करके बताएंगे कि सर आपके वर्दी बैच से बहुत सारे क्वेश्चन आए, सारे के सारे प्रीवियस ईयर से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ाए गए। अगर इसके अलावा दोस्तों सीआरपीएफ, सीआईएसएफ TRADESMAN और हेड कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, एके फोर्टी सेवन आज बैच आ चुका है जिसमें ऑल सब्जेक्ट की क्लास है, पीडीएफ नोट्स और टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। वही दोस्तों SSB TRADESMAN की तैयारी कर रहे हैं किसी भी ट्रेड से, तो आप लोगों के लिए प्रहरी बैच आ चुका है और जब तक एग्जाम होगा तब तक ये कोर्स एक्टिवेट रहेगा, जिसमें ऑल सब्जेक्ट की class, PDF notes, test series सब अवेलेबल है बेस्ट एग्जाम के एप्लीकेशन पर। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज या कॉल भी कर सकते हैं। सारे के सारे कोर्स मात्र टू नाइनटी नाइन रुपए में आप लोगों को मिल रहा है। बिल्कुल पहले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं और फटाफट कमेंट करके बता देना कि आज का जो टारगेट हमने रखा है वो रखा है 25 जो क्वेश्चन लेके आया हूं उसमें 18 प्लस का टारगेट रखा है। जीके के क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है सारे के सारे। 18 प्लस का टारगेट रखा है, 18 प्लस का 25 क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेके आया हूं और सारे के सारे एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। देखते हैं कितनी तैयारी आप लोगों की, कितने तैयार है आप एग्जाम के लिए, एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए। आज खुद अपने आप को जज कर सकते हैं। बिल्कुल देखो, सिलेक्शन लेना है तो मेहनत करनी पड़ेगी भाई, और जब तक आप तैयारी नहीं करेंगे जब तक आपको पता नहीं होगा, क्योंकि पढ़ाई सब करते हैं लेकिन जब आप लोगों को पता होगा आखिर क्या चीज हमें पढ़नी है और क्या नहीं पढ़नी, इस कम समय में उन्हीं का सिलेक्शन होने वाला है। तो बिल्कुल पहले क्वेश्चंस की ओर बढ़ लेते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इजी क्वेश्चन है, सभी बच्चों के आंसर आ जाने चाहिए, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया क्वेश्चन है।
बिल्कुल पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी भाई? कब हुई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना? सभी का आंसर बिल्कुल सही आंसर आ रहा है भाई, सभी का आंसर ए आ रहा है, बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। काफी इजी क्वेश्चन था, अठारह है सर, बिल्कुल सही है भाई, सभी का आंसर सही आ गया। पहला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन एक नंबर का आप लोगों का बनने वाला है, तो देखो सभी बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिएगा भाई, अब बताते जाओ। देखें पहला क्वेश्चन इजी था, आंसर दे दिया। अब सेकंड क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया, हिस्ट्री का क्वेश्चन है। निम्नलिखित युगों में से सिंधु सभ्यता किस युग में पड़ती है? देखो ये सारे के सारे युग दिए गए, ऐतिहासिक युग है आपका, प्राते प्राग ऐतिहासिक युग है, उत्तर ऐतिहासिक काल है, आधे ऐतिहासिक काल है। इनमें से सिंधु सभ्यता है वो किस युग में थी? सिंधु सभ्यता है वो किस युग में थी, उस युग का नाम आप लोगों को बताना भाई, बिल्कुल बताते जाओ। और अगर आपको लगे कि अभी भी तैयारी वीक है तो आप ये बचे हुए 25 दिन में बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं आप वर्दी बैच ज्वाइन करके, क्योंकि उसमें वही चीजें पढ़ाई गई है जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है। इसीलिए कम समय में आप बेहतरीन और डेडिकेटेड तैयारी करके सिलेक्शन ले सकते हैं, अपने स्कोर को इंप्रूव कर सकते हैं। इतनी बड़ी वैकेंसी आपको आगे नहीं मिलने वाली है चुनाव की वजह से दोस्तों, ये रिक्रूटमेंट सारे के सारे आ चुके हैं। 2023 आपके सिलेक्शन के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। जल्दी से बता दीजिएगा भाई क्या होगा। सी आ रहा है काफी बच्चों का आंसर, कुछ बच्चे ए आंसर दे रहे, बताओ। देखिए देखो इसका राइट आंसर क्या होगा। एक भी बच्चे का आंसर सही नहीं आया। क्वेश्चन बहुत इजी है कि जो आपकी सिंधु सभ्यता है वो किस युग में पड़ती है, उस युग का नाम बताना है। एक बच्चे का सही आंसर आया अनुज यादव का, बिल्कुल सही आंसर आया डी, अनुज यादव का डी आंसर आया, बाकी सभी बच्चों का गलत आंसर आया। देखो इसका राइट आंसर होगा वो होगा डी। क्या हो जाएगा? डी। जो सिंधु सभ्यता है वो आपके आधे ऐतिहासिक काल में पड़ती है। कौन से काल में पड़ती है? आधे ऐतिहासिक काल में पड़ती है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। फिर आप बोलते हैं सर जीके में नंबर नहीं बन पाते, 25 क्वेश्चन आए थे, 10 ही क्वेश्चन सही है। ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे और इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट होते हैं। देखो वो सारे के सारे क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होने वाले। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, काफी इजी क्वेश्चन है, जल्दी से बता देना भाई कमेंट करके। क्वेश्चन आप लोगों के सामने, निम्नलिखित में से कौन सा आश्रम इंद्रियों पर संयम रखने और बौद्धिक विकास करने की शिक्षा देता है? देखो ये सारे के सारे आश्रम है और इनमें से वो कौन सा आश्रम है जो क्या करता है, जो इंद्रियों पर संयम रखने और बौद्धिक विकास का, बौद्धिक विकास करने की क्या करता है, शिक्षा देता है। कौन सा आश्रम है भाई? ऑप्शन ए आपका ब्रह्मचारी आश्रम, ऑप्शन बी आपका गृहस्थ आश्रम, ऑप्शन सी आपका वानप्रस्थ आश्रम, ऑप्शन डी आप लोगों के सामने संन्यास आश्रम। अब देखो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल में यहां पर जनरल एबिलिटी आएगी, वो सामान्य जो बौद्धिकता यहां पर आने वाली है, तो उसमें मैं आप लोगों को बता दूं ऐसे ही क्वेश्चन आप लोगों के रहने वाले, तो तभी ये क्लासें आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। बताओ देखिए जल्दी से, ए आ रहा है काफी बच्चों का, जल्दी बताओ भाई।
बी आ रहा, डी आ रहा, सुरेश पाटिल का बिल्कुल सही आंसर आया भाई, यसु साहू का भी सही आंसर आया, ए बताया। देखो ए जितने भी बच्चों ने बताया है बिल्कुल सही आंसर बताया। अगर बात करें कि जो इंद्रियों पर संयम रखने और बौद्धिक विकास करने की जो शिक्षा देता है वो कौन सा देता है भाई, कौन सा देता है? तो ये ब्रह्मचारी आश्रम। कौन सा आश्रम देता है? ब्रह्मचारी आश्रम ऐसा होता है जो खुद पर कंट्रोल रखने की शक्तियां देता है आप लोगों को, ब्रह्मचारी आश्रम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। डी जो बता रहे वो बिल्कुल गलत बता रहे भाई, डी नहीं होगा, ए इसका राइट आंसर होगा। तीन क्वेश्चन मतलब तीन नंबर पक्के, और आप सभी को पता है कंपटीशन में एक एक नंबर आप लोगों के लिए बहुत कीमती होता है, और इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन है जो कि आपके प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए। जल्दी से बता दो भाई। देखो क्वेश्चन आप लोगों के सामने, भारतीय संविधान, भारतीय संविधान में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन किस भाग में किया गया है? पॉलिटिकल का क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। बताओ देखिए, बताओ क्या है भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का, मूल अधिकारों का वर्णन है वो संविधान के किस भाग में किया गया है, उस भाग का नाम आप लोगों को बताना है। बहुत इजी क्वेश्चन है ये, जनरल एबिलिटी के क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, और साथ ही जो सीआईएसएफ और एसएसबी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जीके का ये क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अभी भी काफी बच्चों का आंसर गलत आ रहा है। देखो इसका राइट आंसर क्या होगा, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन किस भाग में किया गया है? ऑप्शन ए आपका भाग दो में किया गया है, ऑप्शन बी आपका भाग तीन में किया गया है, या फिर ऑप्शन सी आपका भाग चार या भाग आपका छह में किया गया है। यहां पर सात, सॉरी सात में किया गया, कौन से भाग में किया गया बताओ। देखिए बी आंसर आ रहा भाई काफी बच्चों का। भारतीय संविधान में मूल अधिकार, बच्चों मूल करते हुए नहीं पूछा, यहां पर क्या पूछा है, मूल अधिकार पूछा है। तो मूल अधिकार है वो किस भाग में है, संविधान के किस भाग में है? क्वेश्चन नंबर चार का आंसर बता दो भाई फटाफट। बी आ रहा सभी का, देखो अभी भी कुछ बच्चे सी आंसर दे रहे, ये होगा बी भाग तीन में। मूल अधिकार है वो भाग तीन में आते हैं बच्चों, करते हुए आते हैं भाग चार में। तो ये याद रखना, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, क्योंकि अक्सर एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं, सही से ध्यान से क्वेश्चन को नहीं पढ़ते हैं, उसकी वजह से क्वेश्चन गलत हो जाता है। लेकिन देखो क्वेश्चन बहुत ईजी है कि भारतीय संविधान में जो मूल अधिकार दिया गया है वो किस भाग में है, तो ये भाग आपके तीन में स्थित है, तो बी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। चार क्वेश्चन मतलब चार नंबर पक्के हो गए भाई। ये क्वेश्चन पूछे गए एग्जाम में, आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। और अगर आपको अभी भी लगता है कि देखो सिलेक्शन के लिए मैं आपको एक रणनीति बता देता हूं, कम समय में अगर आप सीआरपीएफ में भर्ती होना चाहते हैं या एसएसबी या सीआईएसएफ में भर्ती होना चाहते हैं, तीन चीज पे आपकी पकड़ बेहतरीन होनी चाहिए, मैथ, रीजनिंग और हिंदी, ये स्कोर वाले सब्जेक्ट है। जीके आपका सब्जेक्ट है, उसमें आपके जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो सारे आप एक बार पढ़ के चले जाना, आपका आराम से स्कोर है वो अच्छा जाएगा। अगर आपको लगता है कि मैथ, रीजनिंग, हिंदी मेरी वीक है, बिल्कुल बेसिक से आप लोगों को पढ़ाया गया, इतना बेसिक से कंसेप्ट आप लोगों का क्लियर किया गया है, जिसको जोड़ बाकी भी नहीं आ रही है वो भी यहां पर मैथ सीखेगा, क्योंकि इतने जीरो लेवल से सब कुछ पढ़ाया गया। आपके लेवल के अकॉर्डिंग ट्रेड्समैन के अभ्यर्थी तो ट्रेड्समैन के लेवल से ही उन्हें पढ़ाया गया, हेड कांस्टेबल के अभ्यर्थी तो हेड कांस्टेबल के लेवल से ही उन्हें पढ़ाया गया, तभी आप कम समय में बेहतरीन स्कोर कर पाते। देखो सब कुछ आपको दो सौ निन्यानवे रुपए में यहां पर आपको सारा का सारा study material, PDF notes, test series, सारी की सारी क्लासेस, पूरा स्टडी मटेरियल दिया जा रहा है ताकि आप कम समय में सब कुछ आप क्लियर कर सके। अभी क्वेश्चन देख लो, ये सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं भाई। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन है संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बताओ। देखिए संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? ये SSB ट्रेडसमैन भर्ती आपकी जो 2018 में हुई थी उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था जीके का, जीके में पहला क्वेश्चन था ये। देखो संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है, और इंडियन आर्मी में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन ए आपका कमल, ऑप्शन बी आपका रेफ्लेसिया, ऑप्शन सी आपका कैक्टस, ऑप्शन डी आपका रजनीगंधा। बताओ देखिए सभी का आंसर आ जाना चाहिए भाई। बी आ रहा भाई काफी बच्चों का। बच्चों सेशन को एक बार शेयर कर दीजिएगा, जितने भी बच्चे देख रहे हैं ईमानदारी से एक बार वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी दोस्तों तक ये क्लास पहुंच जाए, क्योंकि रोज आप लोगों की ये क्लास अब लगने वाली है। जीके, हिंदी, मैथ, रीजनिंग रोज एक एक क्लास आप लोगों की लगेगी और उसके बाद में दो दो क्लास भी शुरू कर देंगे प्रैक्टिस के लिए। बाकी डिटेल से आप एप्लीकेशन पर पढ़ते रहो और यहां पर आके आप प्रैक्टिस करते रहो, आराम से आपका सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल का exam, CISF head constable, SSB का एग्जाम आराम से निकल जाएगा भाई। बताओ देखिए क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर बी आ रहा सभी का, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल बी आ रहा सभी का, बिल्कुल सही आ रहा भाई, रेफ्लेसिया हो जाएगा। अगर संसार के सबसे बड़े फूल की बात आती है तो ये रेफ्लेसिया है, इसे रट लेना, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और आगामी एग्जाम में भी आपके आ सकता है। तो कौन सा है? रेफ्लेसिया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पांच क्वेश्चन मतलब पांच नंबर पक्के हो गए भाई। देखते हैं आज कितना टारगेट जितना रखा है, बीस प्लस का टारगेट रखा है, कितने बच्चे पूरे करते हैं पच्चीस में से। क्वेश्चन है दिल्ली के किस दिल्ली के किस सुल्तान को उसकी उदारता के कारण लक्स बख्श पुकारा जाता है? लाख बख्श किस दिल्ली सुल्तान को पुकारा जाता है भाई? लाख बख्श क्यों पुकारा जाता है, किस वजह से पुकारा जाता है, कौन सा वो शासक था दिल्ली सुल्तान, कौन सा वो दिल्ली सुल्तान था जिसे लाख बख्श के नाम से पुकारा जाता है? हिस्ट्री का क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। बिल्कुल ब्लोपर फौजी, लव you sir जी, बिल्कुल लव you to. बताओ भाई जल्दी से। ऑप्शन ए है कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन बी आपका इल्तुतमिश, ऑप्शन सी आपका गयासुद्दीन तुगलक, ऑप्शन डी आप लोगों के सामने है अलाउद्दीन खिलजी। दिल्ली के किस सुल्तान को, दिल्ली का एक सुल्तान था जिसे लाख बख्श के नाम से पुकारा जाता था। लाख बख्श के नाम से क्यों पुकारा जाता था? क्योंकि वो लाखों का दान करता था, इसलिए उसे लाख बख्श के नाम से पुकारा जाता था। वो दिल्ली सुल्तान का कौन सा शासक था भाई, बता दो जल्दी से। और एक बार सेशन को शेयर भी कर दो, जितने भी बच्चे देख रहे हैं सेशन को शेयर भी कर दो। क्वेश्चन नंबर सिक्स बताओ देखिए, बहुत अच्छी बात है, लगभग सभी बच्चों का बिल्कुल सही आंसर आया है, बहुत ही अच्छी बात है। कुतुबुद्दीन ऐबक आ रहा सभी का, बिल्कुल सही है। देखो कुतुबुद्दीन ऐबक है, इसे लाख बख्श के नाम से पुकारा जाता था। दिल्ली सुल्तान का एकमात्र ये शासक था जिसे लाख बख्श के लाखों का ये दान करता था, इसी वजह से इसे लाख बख्श के नाम से जाना जाता था कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो ए आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। छह क्वेश्चन मतलब छह नंबर पक्के हो गए भाई, एक एक नंबर आप लोगों के लिए कीमती है ये। अगला क्वेश्चन देख लो, सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। सिलेक्शन उन्हीं का होता है जिसको पता होता है कि क्या चीज हमें पढ़नी है क्या नहीं पढ़नी, क्योंकि कम समय में सब कुछ हम नहीं पढ़ सकते जब तक आपको पता नहीं होगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि ये बैच आप लोगों के लिए, ये बैच आप लोगों का सिलेक्शन करवा के जाएगा, वर्दी बैच, क्योंकि इसमें जो कुछ भी पढ़ाया गया है वो उसी के लेवल के अकॉर्डिंग पढ़ाया गया है। मैथ भी उसी के लेवल के अकॉर्डिंग पढ़ाया ताकि बच्चों को आराम से समझ में आ जाए और वो अच्छा स्कोर कर ले। प्रैक्टिस के लिए टेस्ट सीरीज दी गई है जो कि आपके पेपर आता है उसी के लेवल के अकॉर्डिंग प्रीवियस ईयर के पूरे के पूरे पेपर आप लोगों को मिल जाएंगे। टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, पीडीएफ नोट्स मिल जाएगी, मात्र टू नाइनटी नाइन रुपए में। जब तक एग्जाम होगा तब तक एक्टिवेट रहेगा और एक कोर्स से आप सभी एग्जामिनेशन की तैयारी भी कर सकते हैं, क्योंकि सारे सब्जेक्ट कवर किए गए भाई। बताओ देखिए क्या होगा, भारत में राष्ट्रीय आय का, भारत में राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? भारत में राष्ट्रीय आय का संकलन या आकलन है वो कौन करता है भाई? ऑप्शन ए योजना आयोग करता है, ऑप्शन बी आपका वित्त आयोग करता है, ऑप्शन सी आपका भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान करता है, या ऑप्शन डी आपका केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है। भारत में राष्ट्रीय आय, प्रति व्यक्ति आय, जो प्रति व्यक्ति आय बताता है हमेशा कि प्रति व्यक्ति आय भारत में इतनी है, वो कौन, उसका आकलन कौन करता है भाई, वो आप लोगों को बताना है। क्वेश्चन नंबर सात बताओ देखिए, और एक बार सेशन को शेयर भी कर दो। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर बता दो भाई फटाफट, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। डी आ रहा है सभी का, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल डी आ रहा है। भारत में राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है बच्चों? तो ये करता है आपका डी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। कौन करता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। यही जितने डाटा होता है कि प्रति व्यक्ति देश में कितनी आय है, उसी के अकॉर्डिंग प्रति व्यक्ति आय है वो कौन निकालता है, उसका आकलन कौन करता है, तो ये करता है आपका केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। तो आप लोगों का डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सात क्वेश्चन मतलब सात नंबर पक्के हो गए भाई। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का टारगेट 20 प्लस क्वेश्चन का टारगेट हमने लिया है। ये साइंस का क्वेश्चन आ चुका है भाई, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन क्या है, चमगादड़ निम्नलिखित में से किस कारण से अंधेरे में उड़ सकते हैं? जो चमगादड़ होते हैं, जो रात में उड़ते हैं, वो किस वजह से अंधेरे में उड़ पाते हैं, किस वजह से वो अंधेरे में उड़ पाते हैं? देखो सारे ऑप्शन आप लोगों के सामने। ऑप्शन ए आपका, वे अंधेरे में वस्तुओं को देख सकते हैं, क्या वो अंधेरे में वस्तुओं को देख सकते हैं? ऑप्शन बी आपका आप लोगों के सामने, उनकी टांग कमजोर होती है और भूमि पर परभक्षी उन पर आक्रमण कर सकते हैं। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं जनरल एबिलिटी का क्वेश्चन है, एक सामान्य बौद्धिकता का ये क्वेश्चन है। जनरल एबिलिटी क्या होती है? सामान्य बौद्धिकता, आपके दिमाग की जांच करते हैं, ऐसे क्वेश्चन उसमें आ जाते हैं। इसीलिए दोस्तों ये सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेगी। देख लो ऑप्शन सी आपका वे रोशनी की कोंद उत्पन्न करते हैं, ऑप्शन डी आपका वे पराश्रव्य ध्वनि तरंगे उत्पन्न करते हैं। क्या होगा भाई? क्वेश्चन नंबर आठ, आठ नंबर क्वेश्चन का बता दीजिएगा। सभी का आंसर डी आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, डी आ रहा है सभी का, बिल्कुल सही है। देखो चमगादड़ रात के अंधेरे में क्यों उड़ पाता है? वो एक प्रकार की पराश्रव्य तरंगे निकालता है और वो तरंगे टकरा के आती है। अगर उसको लगता है कि हाँ तरंग टकरा के आए तो उसे लगता है कि हाँ आगे कुछ ना कुछ दीवार वगैरह है। अगर उनकी जो तरंगे हैं, जो पराश्रव्य तरंगे उनके मुंह से निकलती है, अब उनसे अगर वो टकराती नहीं है तो वो आगे चला जाता है, उसी के अकॉर्डिंग वो रात के अंधेरे में क्या करता है, उड़ पाता है। तो यहां पर आप लोगों का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। काफी बच्चों का बिल्कुल सही आंसर आया है, कुछ बच्चे सी बता रहे, वे रोशनी की कौन उत्पन्न करते हैं, सी नहीं होगा भाई। देखो इसका राइट आंसर क्या होगा? डी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है, काफी बच्चों के आंसर सही आए। अगला क्वेश्चन देख लो, आठ क्वेश्चन मतलब आठ नंबर पक्के हो गए। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर नौ, नौ नंबर क्वेश्चन काफी अच्छा क्वेश्चन है भाई। क्वेश्चन है किस देश में कुल क्षेत्रफल का, किस देश में कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत वनाच्छादित है? किस देश में कुल क्षेत्र का सबसे ज्यादा वनाच्छादित प्रदेश है? मतलब सबसे ज्यादा वन, अगर क्षेत्रफल की बात करें, कुल क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग बात करें तो किस देश में सबसे ज्यादा वन है, सबसे ज्यादा जंगल है? ऑप्शन ए है गुयान, ऑप्शन बी आप लोगों के सामने है जापान, ऑप्शन सी आप लोगों के सामने है इंडोनेशिया, ऑप्शन डी आप लोगों के सामने है सूरीनाम। देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, अगर किसी भी एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन है, अगर वो आपको ऐसे पूछा जाता है कि सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे ज्यादा क्षेत्रफल में, तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में हमेशा पूछ लिए जाते हैं, खास तौर से फोर्थ एज के एग्जाम में। इसीलिए दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए दिए जा रहे हैं। अब बताओ देखिए फटाफट कमेंट करके क्या होगा। क्वेश्चन नंबर नौ, सी आ रहा भाई काफी बच्चों का आंसर। देखो इसका राइट आंसर क्या होगा, एक भी बच्चे ने सही आंसर नहीं दिया, एक दूसरे का देख के गलत आंसर दे रहे। देखो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर सी नहीं होगा भाई, सभी बच्चों का आंसर गलत आ रहा है। देखो इसका राइट आंसर होगा वो होगा डी, सूरीनाम। क्या होगा? सूरीनाम। अगर क्षेत्र देखो क्वेश्चन की आप लोगों को मैं बताता हूं, किस देश में कुल क्षेत्रफल की बात हो रही है, यहां पर क्या हो रही है, कुल क्षेत्रफल में, कुल क्षेत्रफल में सर्वाधिक वनाच्छादित क्षेत्र की अगर बात आती है, देश की बात आती है, तो हमेशा याद रखना वो देश है आपका सूरीनाम। कौन सा देश है? सूरीनाम। तो डी आप लोगों का राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा इसका? डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लो, नो क्वेश्चन मतलब नो क्वेश्चन हो गए भाई आपके, नो क्वेश्चन मतलब नो नंबर पक्के हो गए। ये 25 क्वेश्चन आपका दोस्तों आपको सिलेक्शन से आगे लेके जाएंगे, फाइनल मेरिट लिस्ट तक लेके जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो, काफी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए संघीय व्यवस्था की योजना किस देश से ली गई है? काफी अच्छा क्वेश्चन है भाई, बता देना फटाफट। भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए भारतीय जो संविधान को बनाया गया था वो संघीय, जिसमें संघीय व्यवस्था की जो योजना ली गई थी वो किस देश से ली गई थी? भारतीय संविधान बनाने में जो संघीय योजना की व्यवस्था ली गई थी वो किस देश से ली गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, जल्दी से बता देना भाई। ऑप्शन ए आपका यूएसए से, ऑप्शन बी आपका यूके से, ऑप्शन सी आपका कनाडा से, ऑप्शन डी आपका स्विट्जरलैंड से। कहां से ली गई थी भाई बताओ? पॉलिटिकल का क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए संघीय जो व्यवस्था की योजना है वो किस देश से ली गई थी? सारे ऑप्शन आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर बता दो भाई फटाफट। कनाडा नहीं होगा भाई, कनाडा गलत बता रहे, एक भी बच्चे का आंसर सही नहीं है। संघीय व्यवस्था की बात हो रही है, देखो एक बार संघीय व्यवस्था की जो योजना है, एक तो संघीय व्यवस्था होती है, एक संघीय व्यवस्था की योजना है वो कहां से ली गई है, योजना ली गई थी। देखो ये क्वेश्चन में इससे कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, एक दूसरे का देख के गलत आंसर नहीं देना। भारतीय संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए जो संघीय व्यवस्था की जो योजना थी वो ली गई थी स्विट्जरलैंड से। कहां से ली गई थी? स्विट्जरलैंड से ली गई थी। इसका राइट आंसर होगा डी, राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा? डी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। तभी मैं बोलता हूं अभी भी आप लोगों के पास में समय बचा है। ये बैच वर्दी बैच आपको सीआरपीएफ में तो सिलेक्शन करवाएगा ही हेड कांस्टेबल में, सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल की भी तैयारी आपकी इसी बैच से हो जाएगी। कुछ भी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि स्पेशल हेड कांस्टेबल के लेवल के अकॉर्डिंग पढ़ाया गया है। उसके साथ ही एसएसबी के लिए तो बहुत ही सुनहरा मौका है। ये प्रहरी बैच उनके एग्जाम तक रहेगा, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, या पांच बार पढ़ सकते हैं। सब कुछ दिया गया है, प्रैक्टिस सेट दिया गया है, टेस्ट सीरीज दी गई है, पीडीएफ नोट्स दिया गया है, सारी क्लासें जब आपको टाइम मिले तब आप क्लास ले सकते हैं। बिल्कुल अभी सारे के सारे कोर्स की प्राइस है वो बिल्कुल ऑफर पे चल रही है, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में। कोई सा भी आप कोर्स से तैयारी कर सकते हैं, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में बेस्ट एग्जाम के एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। अगर टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो टेस्ट सीरीज भी वहां पर अवेलेबल है, उससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखो भाई क्वेश्चन देख लीजिएगा, काफी अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है गैस के गुब्बारों में हाइड्रोजन गैस की जगह हीलियम गैस का प्रयोग क्यों किया जाता है? जो गैस के गुब्बारे होते हैं उनमें हाइड्रोजन गैस की जगह, कौन सी गैस की जगह? हाइड्रोजन गैस की जगह हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। आखिर ये क्यों किया जाता है? हाइड्रोजन गैस की जगह हीलियम गैस का प्रयोग गुब्बारों में क्यों किया जाता है? देखो ऑप्शन आप लोगों के सामने है भाई, बताओ देखें।
बताओ ऑप्शन ए आपका हाइड्रोजन से हल्की होती है, क्या हाइड्रोजन से हल्की होती है हीलियम? ऑप्शन बी आपका हाइड्रोजन से अधिक प्रचुरता में पाई जाती है, या हाइड्रोजन से ज्यादा मात्रा में पाई जाती है, या फिर आपका अदाह्य है, या फिर अधिक स्थायी है। क्या होगा भाई? ए आ रहा सभी का हल्की होती है, बिल्कुल सही है। देखो गैस के गुब्बारों में जो हाइड्रोजन की जगह हीलियम क्यों भरी जाती है, उसका कारण एक ही है, क्योंकि वो हल्की होती है, इसी वजह से वो गुब्बारे वो हवा में उड़ पाते हैं। तो ए आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए राइट आंसर हो जाएगा। हाइड्रोजन से क्या होती है? हल्की होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई एग्जाम से रिलेटेड आपके, बिल्कुल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा भाई, काफी इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। जो फलों की कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस कौन सी है? फलों को क्या करते हैं? कृत्रिम रूप से पकाए जाते हैं। जब पेड़ से कच्चे फल तोड़ लिए जाते हैं उसके बाद में उनको कृत्रिम रूप से पकाया जाता है, उसमें कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? एक गैस होती है जिससे कच्चे फलों को क्या करता है, पका के मार्केट में बेच दिया जाता है, तो वो कौन सी है बताओ भाई, बताओ जल्दी से। फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस कौन सी है? ऑप्शन ए आप लोगों के सामने है एसिटिलीन, ऑप्शन बी आप लोगों के सामने है मैथेन, ऑप्शन सी आप लोगों के सामने है एथेन, ऑप्शन डी आपका ब्यूटेन। फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर बारह बताओ, देखिए फटाफट सभी के आंसर आ जाने चाहिए भाई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसिटिलीन आ रहा है सभी का, बिल्कुल सही है भाई। डी जो बता रहे वो गलत बता रहे हैं। देखो क्या होता है, एसिटिलीन गैस होती है। ये क्या है? एसिटिलीन एक गैस है जो क्या करती है, कृत्रिम, जो फलों को क्या करती है, कृत्रिम तरीके से पकाने का काम करती है। तो क्या हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा। बारह क्वेश्चन मतलब बारह नंबर पक्के हो गए भाई। बीस प्लस का टारगेट देके कितने बच्चे पूरा कर पाते हैं आज। अगला क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन नंबर तेरह, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया भाई। क्वेश्चन है, तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है, तीन बीघा कॉरिडोर है वो किन देशों को जोड़ता है? खास तौर से फोर्स की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाते हैं। भारत की बौद्धिक जो भौतिक स्थिति है उनसे अक्सर क्वेश्चन मिलता है फोर्स एज के एग्जाम में। तो बताओ भाई देखें, तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है, किन किन देशों को जोड़ता है तीन बीघा कॉरिडोर? ऑप्शन ए आपका भारत और पाकिस्तान को, ऑप्शन बी आप लोगों के सामने है भारत और चीन को, ऑप्शन सी आप लोगों के सामने है बांग्लादेश और पाकिस्तान को, ऑप्शन डी आप लोगों के सामने है बांग्लादेश और भारत को। तीन बीघा कॉरिडोर है वो किन दो देशों को जोड़ता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बता दो फटाफट, सारे के सारे ऑप्शन आप लोगों के सामने। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह नंबर क्वेश्चन बता दीजिएगा भाई।
ए बता रहे कुछ बच्चे, कुछ बच्चे सी भी बता रहे हैं। भारत और बांग्लादेश, सुधीर निषाद ने बिल्कुल सही बताया भाई, सुधीर निषाद ने बिल्कुल सही आंसर बताया है और काफी बच्चों का आंसर आया। याद रखना अगर तीन बीघा कॉरिडोर का नाम आ जाए तो हमेशा याद रखना ये भारत और बांग्लादेश को जोड़ता है। किन देशों को जोड़ता है? बांग्लादेश और भारत को। जी हाँ दोस्तों, डी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा इसका। क्या हो जाएगा? डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, तेरह क्वेश्चन मतलब तेरह नंबर पक्के हो गए भाई। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है। किस क्षेत्र से उत्कृष्ट कार्य को पुलित्जर पुरस्कार के लिए मान्यता दी जाती है? जो पुलित्जर पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है? बिल्कुल, पुलित्जर जो पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में मान्यता के लिए दिया जाता है? ऑप्शन ए आपका विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में, ऑप्शन बी आपका साहित्य और पत्रकारिता का क्षेत्र में, ऑप्शन सी आपका अंतरराष्ट्रीय समझबूझ के क्षेत्र में, ऑप्शन डी आपका पर्यायवाची अध्ययन के क्षेत्र में। बताओ भाई देखिए क्या होगा, किस क्षेत्र से उत्कृष्ट कार्य के लिए। अक्सर जो आपके पुरस्कार से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये पुरस्कार किससे रिलेटेड है, पुलित्जर पुरस्कार है वो आपके किस क्षेत्र से संबंधित है, किस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए दिया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। बी आ रहा सभी का साहित्य और पत्रकारिता, बिल्कुल सही है। देखो पुलित्जर पुरस्कार का नाम आ जाए तो याद रखना ये साहित्य और पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। उत्कृष्ट पत्रकारिता जो करता है, पत्रकार करता है, उसे ही ये आपका पुलित्जर पुरस्कार है ये दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लो, चौदह क्वेश्चन हो गए, चौदह नंबर पक्के हो गए भाई। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है। चित्तौड़ में विजय स्तंभ, चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने किया था? चित्तौड़गढ़ में जो विजय स्तंभ का निर्माण किया गया था, जो राजस्थान का एक प्रतीक चिन्ह भी है, क्या है बच्चों? चित्तौड़ में जो विजय स्तंभ का निर्माण है वो किस शासक ने किया था? ऑप्शन ए आप लोगों के सामने भाई महाराणा प्रताप, ऑप्शन बी आप लोगों के सामने है राणा संग्राम सिंह, ऑप्शन सी आप लोगों के सामने है राणा कुंभा, ऑप्शन डी आप लोगों के सामने है राणा रतन सिंह। चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने किया था? उस शासक का नाम आप लोगों को बताना है। राणा कुंभा आ रहा है सभी का, बहुत अच्छी बात है, काफी बच्चों का आ रहा है, काफी बच्चे गलत भी आंसर बता रहे भाई। बिल्कुल राणा कुंभा जिनका आ रहा है बिल्कुल सही आंसर आ रहा है भाई, सी आ रहा है बिल्कुल सही है। देखो जो चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया गया था, आखिर पूछ ले कि जो विजय स्तंभ है वो किस राज्य में है, तो ये राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है और इसका निर्माण है वो राणा कुंभा ने करवाया था। तो सी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह नंबर हो गए भाई। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई है।
कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई है। बताओ देखिए BSF हेड कांस्टेबल की तैयारी कौन कौन कर रहा है, क्योंकि वहां पर कंप्यूटर के क्वेश्चन भी आने वाले हैं। कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? ऑप्शन ए आपका रिकॉर्ड, ऑप्शन बी आपका फॉयल, ऑप्शन सी आपका बीट, ऑप्शन डी आपका बाइट। कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है भाई? बताओ देखिए क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर क्या होगा? बीट आ रहा है सभी का? तन्या सिंह जय हिंद सर, बिल्कुल जय हिंद। बताओ देखिए बीट आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है। देखो कंप्यूटर की, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई की बात करें तो वो होती है बिट। सी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। 16 क्वेश्चन 16 नंबर पक्के। तभी मैं बोलता हूं जो डेडिकेटेड होकर तैयारी करेगा, जिसे पता होगा कि आखिर एग्जाम के किस लेवल से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और वही सारी चीजें पढ़ जाएंगे तो वही आप लोगों का एग्जाम में आ जाएगा और आप आराम से कम समय में एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। बिल्कुल आप लोगों के लिए मैं बता दूं, अभी भी बहुत समय है। हिंदी में सारे टॉपिक बेसिक से कवर किए गए, एक बार आप हिंदी पढ़ लेंगे आपको हिंदी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके साथ ही मैथ इतनी बेसिक से पढ़ाई गई है, बिल्कुल जीरो लेवल से मैथ पढ़ाई है। जिन बच्चों को मैथ से डर लगता है वो आराम से मैथ निकाल पाएंगे, क्योंकि देखो मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, ट्रेड्समैन और हेड कांस्टेबल में जो मैथ का लेवल आता है उसी के अकॉर्डिंग और वही टाइप के सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाएंगे, सारे क्वेश्चन आपको डिटेल से करवाए गए एप्लीकेशन में। उसके साथ ही साइंस, जीके, हिंदी सारे टॉपिक कवर करवाए गए भाई। बताओ देखिए क्या होगा, भारत की तटरेखा है, भारत की तटरेखा कितनी है? ऑप्शन ए आपका 5500 किलोमीटर है, ऑप्शन बी आपका 6500 किलोमीटर है, ऑप्शन सी आपका 7500 किलोमीटर है, ऑप्शन डी आप लोगों के सामने है 8400 किलोमीटर है। भारत की कुल तटरेखा कितनी है? क्वेश्चन नंबर 17 बताओ देखिए, सी आ रहा सभी का 7500, बिल्कुल सही आ रहा है। क्या हो जाएगा? 7500। भारत की अगर तटीय रेखा की बात करें, तटीय रेखा की बात करें तो ये टोटल कितनी है? ये आपके 7500 किलोमीटर है। कितने किलोमीटर है? 7500 किलोमीटर। क्या हो जाएगा? सी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। 17 क्वेश्चन 17 नंबर पक्के हो गए भाई। अगला क्वेश्चन देख लो, भारत की सबसे लंबी सुरंग जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है? देखो एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत की, भारत की सबसे लंबी सुरंग कौन सी है, तो ये आपकी सुरंग रहेगी, ये जवाहर टनल है। और पूछ ले कि ये भारत की सबसे लंबी सुरंग है वो किस राज्य में है, तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, जम्मू कश्मीर में है। और ये है आप लोगों की जवाहर टनल, वो किस राज्य में है, और यही आप लोगों का एग्जाम में यही आप लोगों के क्वेश्चन पूछा गया भाई। देखो ऑप्शन में यही क्वेश्चन पूछा गया और ये पहले भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, दूसरे एक पेपर में भी क्वेश्चन आया हुआ था एसएससी के एग्जाम में, मैंने वो क्वेश्चन पढ़ा था, मैंने ऑप्शन अब देखा है, बाकी मैंने आपको आंसर पहले ही बता दिया। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, जम्मू कश्मीर ही हो जाएगा। ये याद रखना, ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में पूछ सकता है।
इसीलिए मैं बोलता हूं जो डेडिकेटेड होके टारगेटेड होके तैयारी करेंगे। बाकी देखो बच्चों काफी कई कई अभ्यर्थी ऐसे हैं जो तीन तीन चार चार साल से मेहनत कर रहे हैं लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता। कुछ अभ्यर्थी ऐसे होते हैं तो दो या तीन महीने पढ़ाई करते हैं और उनका सिलेक्शन हो जाता है, पास से वो सिलेक्शन ले लेते हैं। तो उनका एक सीक्रेट तरीका होता है, वो क्या करते हैं, वो वही चीजें पढ़ते हैं जो एग्जाम से रिलेटेड है, जो एग्जाम में आने वाली है। अब सब कुछ हम नहीं पढ़ सकते क्योंकि कंपटीशन में इतना सब कुछ है कि आप सब कुछ नहीं पढ़ पाएंगे। सिलेबस के अकॉर्डिंग और आपके लेवल के अकॉर्डिंग जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे उसी के लेवल से पढ़े, उससे हाई लेवल के भी ना पढ़े क्योंकि वो आपके काम की चीज नहीं, उससे आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। इसीलिए टारगेटेड होके पढ़ो। और यहां पर जो बेच में जो पढ़ाया गया आपको वो सारा बिल्कुल टारगेटेड पढ़ाया गया है, आपके लेवल के अकॉर्डिंग पढ़ाया गया, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं पढ़ाया गया आपको। और इसी से आपके सारे के सारे क्वेश्चन बन जाएंगे क्योंकि सारे टॉपिक कवर करवाए गए। आठ टीचर पढ़ा रहे सभी बैचों में, जो कि अलग अलग टॉपिक वाइज अलग अलग टीचर आपको सारे के सारे सब्जेक्ट कवर करवा रहे हैं। पीडीएफ नोट्स, टेस्ट सीरीज सब कुछ बेस्ट एग्जाम के एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। और ये भी सब कुछ दो सौ निन्यानवे रुपए में, चार सौ पांच सौ से कम में आपको बुक नहीं मिलती। उसके बाद में आप प्रैक्टिस सेट लेके आते हैं, लेकिन एग्जाम आपका ऑनलाइन होगा तो यहां पर आप लोगों के लिए ऑनलाइन टेस्ट सीरीज और सारी क्लासें ऑनलाइन ही आप लोगों के लिए सही रहने वाली है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स से कोर्स से रिलेटेड अगर आप अधिक जानकारी पाना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज या कॉल भी कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन आप लोगों का, चंद्र ग्रहण कब होता है? चंद्र ग्रहण तब होता है या चंद्र ग्रहण कब होता है, किस वजह से चंद्र ग्रहण होता है, बताओ भाई। चंद्र ग्रहण कब होता है? ऑप्शन ए आपका सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सिद्ध में आ जाते हैं, जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सिद्ध में आ जाते हैं। ऑप्शन बी आपका सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है। ऑप्शन सी आपका सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है। ऑप्शन डी आपका पृथ्वी और चंद्रमा के बीच सूर्य आ जाता है। क्वेश्चन काफी इजी है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, फिर भी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं एग्जाम में। अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि चंद्र ग्रहण कब होता है, सूर्य ग्रहण कब होता है। आता है क्वेश्चन, पढ़ा हुआ भी रहता है, लेकिन कंफ्यूज हो जाते हैं ऑप्शन को देखकर। देखो इस क्वेश्चन को देखने के बाद काफी बच्चों का आंसर गलत आ रहा है। क्वेश्चन बहुत इजी है, सभी ने पढ़ा है, इजी क्वेश्चन है, फिर भी गलत आंसर दे रहे। बताओ देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर क्या होगा। डी बता रहे हैं कुछ बच्चे, कुछ बच्चे ए बता रहे हैं। श्रवण कुड़ी सही बता रहा है, बोला बी होगा सर, बिल्कुल बी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा आपका। देखो चंद्र ग्रहण तब होता है जब सूर्य और चंद्रमा, जब सूर्य, ये सूर्य है आपका, ये चंद्रमा, इनके बीच में अगर पृथ्वी आ जाती है, इनके बीच में जब पृथ्वी आ जाती है तो सूर्य की जो चमकती हुई किरणें हैं वो क्या करती है, वो यहाँ पर चंद्रमा पे नहीं पड़ पाती है, चंद्रमा पे नहीं पड़ती है क्योंकि जो चंद्रमा का खुद का प्रकाश नहीं है, वो सूर्य के प्रकाश से चमकता है। क्या करता है? सूर्य के प्रकाश से चमकता है। जब चंद्रमा की, जब चंद्रमा की किरणें हैं वो सूर्य पे, सॉरी आपके चंद्रमा पे नहीं पड़ पाती है। क्यों नहीं पड़ पाती है? क्योंकि यहां पर पृथ्वी आ जाती है बीच में, पृथ्वी बीच में आ जाती है तो यहां पर इसकी किरणें नहीं पड़ पाती, इसकी वजह से क्या हो जाता है, चंद्र ग्रहण हो जाता है। अगर आपको पूछ ले सूर्य ग्रहण, सूर्य ग्रहण कब होता है? देखो सूर्य ग्रहण कब होता है? सूर्य ग्रहण तब होता है जब क्या होता है, पृथ्वी और सूर्य के बीच में, पृथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य की जो किरणें हैं वो पृथ्वी पर नहीं पड़ पाती है, नहीं गिर पाती है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, सूर्य ग्रहण हो जाता है। ये क्वेश्चन याद रखना, एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए। अगला क्वेश्चन देख लो, उन्नीस नंबर, उन्नीस क्वेश्चन, उन्नीस नंबर पक्के हो गए भाई। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर बीस देख लो भाई, बीस नंबर क्वेश्चन आ चुका आप लोगों के सामने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट बता देना भाई। इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है, ये इंसुलिन नहीं है, ये क्या है, इंसुलिन है भाई। क्या है, इंसुलिन है, ये इंसुलिन है। क्या है, इंसुलिन। इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? साइंस का क्वेश्चन है भाई, बताओ देखिए फटाफट। इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? ऑप्शन ए आपका बेरी बेरी, ऑप्शन बी आप लोगों के सामने है डायबिटीज, ऑप्शन सी आप लोगों के सामने है कैंसर, ऑप्शन डी आपका एनीमिया। इंसुलिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, एनीमिया आंसर आ रहा है भाई सुधीर निषाद का, डी बता रहे हैं कुछ बच्चे, बहुत सारे कुछ बच्चे बी भी बता रहे, डायबिटीज भी बता रहे भाई। देखो क्या होगा भाई, क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर सभी का आंसर सही आना चाहिए, एनीमिया नहीं होगा। देखो इंसुलिन की कमी से डायबिटीज हो जाती है, क्या हो जाती है, डायबिटीज। बी बता रहे, बहुत अच्छी बात है, बी जिनका आंसर आ रहा है बिल्कुल सही आ रहा है। इंसुलिन की कमी से क्या हो जाता है, डायबिटीज हो जाता है। क्या हो जाता है, डायबिटीज हो जाता है। बी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा, डी जो बता रहे गलत बता रहे भाई। इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, तो ये डायबिटीज हो जाता है। बी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा इसमें। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस देख लो भाई। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आप लोगों के सामने है, वायुमंडल वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना होता है? वायुमंडल में ऑक्सीजन का जो प्रतिशत है वो कितना होता है, ये आप लोगों को बताना है भाई। इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। वायुमंडल में, वायुमंडल में, वायुमंडल में ऑक्सीजन का कितना प्रतिशत हिस्सा है? ऑप्शन ए आपका पच्चीस प्रतिशत, ऑप्शन बी आपका पैंतीस प्रतिशत, ऑप्शन सी आपका इक्कीस परसेंट, ऑप्शन डी आपका दस परसेंट। कितना है भाई? क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर बता दो भाई फटाफट। सी आ रहा सभी का इक्कीस परसेंट आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है। देखो वायुमंडल में ऑक्सीजन के प्रतिशत की बात आती है तो इक्कीस परसेंट आपका ऑक्सीजन हो जाएगा। सी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। इक्कीस क्वेश्चन इक्कीस नंबर पक्के हो गए भाई। ये बुक आ गई और बुक से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल ही जाता है। इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिया विंस फ्रीडम ये क्या है? ये एक पुस्तक है। इसके क्या पूछा है यहाँ पर? इसके लेखक का नाम पूछा है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया भाई। इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन ए आपका महात्मा गांधी, ऑप्शन बी आपका मौलाना आजाद, ऑप्शन सी आपका जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन डी आपका Jai Prakash Narayan. India wins freedom पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन ए आपका महात्मा गांधी, ऑप्शन बी आपका मौलाना आजाद, ऑप्शन सी आपका जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन डी आपका जयप्रकाश नारायण। कई बार एग्जाम में कुछ पूछा गया क्वेश्चन है भाई। क्वेश्चन नंबर 22 का बताओ, देखिए फटाफट आंसर। सी बता रहे, एक भी बच्चे का आंसर सही नहीं आया। नरेश सैनी का बिल्कुल सही आंसर आया, बी बताया। राधे का भी सही आया है, रामजी साहू का सही आया है, रामेश्वर चौधरी सी बता रहे, गलत बता रहे भाई रामेश्वर। बी जो बता रहे हैं वो गल, सही बता रहे हैं। बी जिनका आंसर आया है बिल्कुल सही आंसर आया। देखो इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक की बात करें तो ये मौलाना आजाद की लिखी हुई पुस्तक है। किसकी ये पुस्तक? इंडिया विंस फ्रीडम जो पुस्तक है वो मौलाना आजाद की है। अक्सर यहाँ पर अब्दुल कलाम भी ऑप्शन में आ जाता है, बच्चे अब्दुल कलाम भी कर देते हैं, लेकिन देखो याद रखना अक्सर एग्जाम में एग्जामिनर आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए ही ऐसे क्वेश्चन है वो पुटअप करता है, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। इंडिया विंस फ्रीडम का अगर नाम आता है तो मौलाना आजाद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मौलाना आजाद भी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। 22 क्वेश्चन 22 नंबर पक्के हो गए भाई। अभी भी आप लोगों के लिए बच्चों ये बैच आया है स्पेशल सीआरपीएफ के लिए, जो कम समय में अगर आप टारगेटेड तैयारी करना चाहते हैं दो सौ निन्यानवे रुपए में, इसमें वही सारी चीजें पढ़ाई गई है जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है। कम समय में पूरा का पूरा कोर्स आप लोगों को एक साथ दिया जा रहा है। आप 20 से 25 दिन में घर बैठ के बेहतरीन सारी की सारी क्लास लेकर अपने स्कोर को डायरेक्ट जंप करवा सकते हैं, क्योंकि देखो लास्ट समय में जो चीजें पढ़ी हुई होती है वो हमेशा एग्जाम में काम आती है, और इसमें वही सारे प्रीवियस ईयर के जो पेपर है जितने भी हुए हैं उसी के अकॉर्डिंग सब कुछ पढ़ाया गया, उसी लेवल के अकॉर्डिंग पढ़ाया गया, तो कम समय में आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। बाकी एसएसबी के लिए हमारा बैच चल रहा है, सीआईएसएफ फायरमैन के लिए और सीआईएसएफ ट्रेडमैन और हेड कांस्टेबल के लिए एके फोर्टी सेवन बैच ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको बेस्ट एग्जाम के एप्लीकेशन पर। कोर्स से रिलेटेड अधिक जानकारी आप चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज या कॉल भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा भाई, क्वेश्चन नंबर तेईस, बाईस क्वेश्चन मतलब बाईस नंबर पक्के हो गए। आज का जो टारगेट रहेगा हमारा वो बीस प्लस का टारगेट हमने लिया। देखिए कितने बच्चे बीस प्लस क्वेश्चन सही कर पाते हैं पच्चीस में से, और ये सारे के सारे क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है। क्वेश्चन है भारत का सर्वाधिक प्रदूषित नगर कौन सा है? भारत का सर्वाधिक प्रदूषित नगर कौन सा है? अगर आपको पूछ ले एग्जाम में कि भारत का सबसे प्रदूषित नगर कौन सा है, ऑप्शन ए आपका अंकलेश्वर, ऑप्शन बी आपका लुधियाना, ऑप्शन सी आपका कानपुर, ऑप्शन डी आपका पटना। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में ये पूछा गया क्वेश्चन है भाई, प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन है, ये पूछा गया क्वेश्चन है।
कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर जनरल, देखो मैं आपको फिर से बता दूं, जनरल एबिलिटी होती है वो सामान्य जनरल एबिलिटी क्या होती है, ये आप लोगों की बौद्धिक क्षमता ज्ञात करने के लिए ये जनरल एबिलिटी के क्वेश्चन दिए जाते हैं। इसमें कहीं से भी कुछ भी क्वेश्चन आ सकते हैं, इसमें मैथ के भी क्वेश्चन पुटअप कर सकता है, अगला रीजनिंग का भी क्वेश्चन डाल सकता है, जीके का भी डाल सकता है, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी डाल सकता है आपके बौद्धिक क्षमता के अकॉर्डिंग। सोचने की क्षमता आप लोगों की देखी जाती है कि एक यात्री है वो पैदल जा रहा था, रोड पे उसका एक्सीडेंट हो गया, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, क्या एंबुलेंस को फोन करेंगे, पुलिस स्टेशन को फोन करेंगे, उसे अस्पताल पहुंचाएंगे? ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं बौद्धिक क्षमता में। इसीलिए मैं सीआरपीएफ वाले बच्चों को बोल रहा हूं कि वर्दी बैच आप लोगों के लिए बेहतरीन है, क्योंकि उसमें सारे के सारे आपके बौद्धिक क्षमता वाले जो टाइप के क्वेश्चन है वो भी कवर करवाए गए, जीके का भी कवर करवाया गया है, तो सारे के सारा आप स्कोर है वो अच्छा कर सकते हैं। बताओ देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस, अंकलेश्वर आ रहा कानपुर 2022 में। देखो ये क्वेश्चन पिछले साल का क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। क्या है ये? प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। भारत का सर्वाधिक प्रदूषित शहर के नाम यहां पर अंकलेश्वर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा अंकलेश्वर। कानपुर 2022 में था, अंकलेश्वर हो जाएगा इसका। क्या हो जाएगा? अंकलेश्वर, ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस। एक मैं आप लोगों को बता दूं, जितने भी आपके दिवस है उनमें इंपॉर्टेंट जितने भी दिवस है वो सारे एक बार आप रिमाइंड कर लेना। हर एग्जाम में एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। एसएससी जीडी में भी बहुत सारी पारियों में दिवस वाले टॉपिक से क्वेश्चन मिला था, तो इसीलिए ये टॉपिक होते एक एक नंबर से ही आप सिलेक्शन ले पाएंगे। तो ये सारी चीजें आप लोगों को कवर करनी पड़ेगी भाई। क्या है श्रम दिवस? श्रम दिवस है वो किस श्रम दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? श्रम दिवस भी एग्जाम मिल सकता है, श्रमिक दिवस भी मिल सकता है। ऑप्शन ए आपका एक मई, ऑप्शन बी आपका चार मई, ऑप्शन सी आपका आठ मई, ऑप्शन डी आप लोगों का है नौ मई। श्रम दिवस है वो किस तिथि को मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बताओ देखिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर चौबीस, सभी का आंसर आ जाना चाहिए भाई। ए आ रहा एक मई आ रहा सभी का, अभी भी कुछ बच्चे चार मई बता रहे। देखो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एक मई। श्रम दिवस है वो कब मनाया जाता है? वो एक, एक मई को मनाया जाता है, ये याद रखना अपडेट। अगला क्वेश्चन देख लो, चौबीस क्वेश्चन, चौबीस नंबर पक्के। देखते हैं आज कितने नंबर आप लोग कर पाते हैं पच्चीस में से। बताओ भाई अगला क्वेश्चन आ गया, अमीर खुसरो का नाम जोड़ा जाता है, अमीर खुसरो का नाम जोड़ा जाता है। अमीर खुसरो ने किसका आविष्कार किया था और किस वाद्य यंत्र का आविष्कार किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए आपका सितार का आविष्कार से, ऑप्शन बी आपका सरोद के आविष्कार से, ऑप्शन सी आपका तबला के आविष्कार से, ऑप्शन डी आप लोगों के सामने है शहनाई के आविष्कार से। अमीर खुसरो का नाम, अमीर खुसरो का नाम जोड़ा जाता है किस आविष्कार से संबंधित जोड़ा जाता है? बता दो, देखिए फटाफट कमेंट कर दीजिएगा।
सितार आ रहा है बच्चों का, बहुत अच्छी बात है। ए जो बता रहे सही बता रहे, तबला जो बता रहे वो गलत बता रहे। अमीर खुसरो सितार के आविष्कार से जुड़े हुए, किसके आविष्कार से? सितार। ए आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए राइट आंसर हो जाएगा। जितने भी बच्चों ने ए दिया है बिल्कुल सही दिया है। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा सितार से। 25 क्वेश्चन 25 नंबर। अब देखते हैं कितने क्वेश्चन आप सही कर पाए हैं। अपनी ईमानदारी से जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। और अगर आपको लगता है कि अभी भी तैयारी वीक है, अभी भी तैयारी वीक है, लगता है कि हाँ मुझे नौकरी की जरूरत है, मुझे भर्ती होना है फौज में, तो दोस्तों ये समय आप लोगों के लिए कीमती है। 2023 आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 2023 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2024 में चुनाव आने वाले हैं और 2023 में सारे रिक्रूटमेंट आ जाएंगे। उसके बाद में आपको 3-4 साल तक इंतजार करना पड़ेगा। तो अगर अभी आप तैयारी कर लेंगे तो बिल्कुल आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल में। साथ साथ में टाइपिंग की तैयारी भी शुरू कर दीजिएगा। फिजिकल आप आराम से पास कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। रिटर्न के साथ में टाइपिंग की तैयारी शुरू कर दो, वर्दी बैच ज्वाइन कर लो, यहां से रिटर्न एग्जामिनेशन की तैयारी हो जाएगी और साथ साथ में टाइपिंग है वो करना स्टार्ट कर दो। जब तक आपका एग्जाम होगा, जब तक टाइपिंग आएगी, तब तक आपकी टाइपिंग की स्पीड भी बन जाएगी, तो आपका दोनों काम हो जाएगा। बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। 15 प्लस हो रहा है, जिनका भी 15 प्लस हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। देखो जीके में, जीके का पोर्शन बड़ा होता है थोड़ा सा, इसमें देखो सारे टॉपिक आपको मिलेंगे। हिंदी एक बार आप पढ़ लेंगे, आपको कभी हिंदी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इतना बेसिक से सारे क्वेश्चन पढ़ाएंगे। अभी हमारा BSF tradesman का बैच चला था और 80 प्लस का टारगेट लेकर बच्चों को तैयारी, जितने बच्चों ने तैयारी की थी सभी बच्चों का पॉजिटिव रेस्पॉन्स आया था कि सर जो भी पढ़ाया एग्जाम में सारा वहीं से आया था। बाकी देखो पढ़ना आपको पड़ेगा, हम बता सकते हैं, हम पढ़ा सकते हैं, मेहनत आपको करनी पड़ेगी। सर दो मेरा गलत हो गया, कंफ्यूज, कंफ्यूज से कोई दिक्कत नहीं। सुधीर निषाद का, राधे का 19 क्वेश्चन सही है, बहुत अच्छी बात है। दो क्वेश्चन गलत हो गए। बाकी देखो अभी एग्जाम आप लोगों का है वो 22 फरवरी ही मान के आपको तैयारी करनी है, क्योंकि अभी 15 फरवरी को आप लोगों के Admit Card आएंगे। अगर एग्जाम आपकी एक्सटेंड होती है, एग्जाम अगर चेंज होगी, तो उससे पहले सीआरपीएफ नोटिस करेगा, आपको इंटीमेट करेगा। तब तक आप लोगों को ध्यान से तैयारी कीजिएगा। सर जी बताओ टाइपिंग में 5% की छूट है, लेकिन 5% की छूट है या वर्ड की छूट है? वर्ड की, वर्ड की नहीं, परसेंट, 5% वर्ड आप गलत होते हैं तो वो आपको छूट मिल जाएगी उसकी 5%। उससे ज्यादा अगर आप गलत कर रहे हैं तो जो आपने सही किए उनमें से आपके जो वर्ड है वो कटेंगे। बाकी सीआरपीएफ में आपको एकदम बढ़िया से टाइपिंग करने को मिलेगी, बढ़िया नया कीबोर्ड मिलेगा। जब मैंने टाइपिंग टेस्ट दिया था उस समय एकदम नया कीबोर्ड वगैरह, मतलब जिनकी अगर अच्छी प्रैक्टिस है वो आराम से टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर सकते। बाकी, बाकी की मैं आप लोगों को बता दूं, जितने भी आपके कांस्टेबल TRADESMAN की तैयारी करें उनसे कट ऑफ इसकी कम रहती है हेड कांस्टेबल की, क्योंकि इसमें सभी बच्चे टाइपिंग में बाहर हो जाते हैं। रिटर्न में अगर आपने अच्छा स्कोर कर लिया, आपकी टाइपिंग अच्छी है, तो आपके सिलेक्शन को आपको कोई नहीं रोक सकता।
इसके अलावा दोस्तों कल फिर मिलेंगे इसी समय, रोज आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेशन लगाएंगे और सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्लासें लगाने वाले हैं। रोज यहां पर आप क्लास ले सकते हैं बैच पे और यहां पर यूट्यूब पे आके उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी देखो इन दो बैचों में आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, पीडीएफ भी अवेलेबल है, तो यहां पर भी आप प्रैक्टिस ऑनलाइन टेस्ट देके अपनी रैंक जज कर पा कर सकते हैं। फाइनल सिलेक्शन के लिए, फाइनल सिलेक्शन के लिए मैं आप लोगों को बता दूं, आपको टारगेट रखना है पैंसठ प्लस तो टारगेट रखना ही। देखो टारगेट हमेशा बड़ा रखना चाहिए, कम से कम मिनिमम कट ऑफ पे आपको केवल फिजिकल के लिए बुला लेंगे, आपको टाइपिंग के लिए बुला लेंगे। अगर आप इतनी मेहनत करके फिजिकल भी पास कर लेंगे, टाइपिंग भी पास कर लेंगे, मेडिकल भी पास हो जाएंगे, जब फाइनल मेरिट लिस्ट में बाहर हो जाएंगे तो दोस्तों बहुत ज्यादा दुख होता है उस चीज से। इसलिए रिटर्न में अगर आप अच्छा स्कोर करेंगे, अगर आपकी टाइपिंग अच्छी है तो आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता। बिल्कुल सत्तर प्लस का टारगेट तो लेके ही आप तैयारी करो। अगर सत्तर प्लस टारगेट लेके तैयारी करेंगे तो बिल्कुल आपका आराम से सीआरपीएफ में बन जाएगा। बाकी अगर आप सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपने सीआरपीएफ का फॉर्म नहीं भरा है, अगर आपने सीआरपीएफ का भरा है और सीआईएसएफ का भी भरा है, तो एक ही बैच से दोनों की तैयारी हो जाएगी, सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल और सीआरपीएफ की। बाकी अगर आप सीआईएसएफ TRADESMAN की तैयारी कर रहे हैं तो यहां पर सीआईएसएफ TRADESMAN और सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल दोनों की तैयारी कर सकते हैं ए के फोर्टी सेवन बैच से, क्योंकि इसमें भी सारा के सारे हेड कांस्टेबल लेवल तक पढ़ाया गया है, पीडीएफ नोट्स दी गई है, टेस्ट सीरीज दी गई है। अगर आप दो हज़ार बीस वाली भर्ती के हैं एसएसबी वाले के लिए तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। बच्चे बहुत कम फिजिकल के लिए पहुंच रहे, अभी से बैच ज्वाइन कर लो और फिजिकल की तैयारी शुरू कर दो साथ साथ में, तो रिटर्न की तैयारी भी बेहतरीन हो जाएगी। तो फिजिकल पास होते ही आप लोगों का रिटर्न एग्जामिनेशन भी करवाया जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल टारगेट हमेशा बड़ा रखो, सत्तर अस्सी प्लस का टारगेट रखो। देखो इस बार नेगेटिव मार्किंग, इसलिए मैं आपको सत्तर प्लस का टारगेट बता रहा हूं। बाकी अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती तो अस्सी प्लस का टारगेट ही लेके आपको तैयारी करनी पड़ती है। इस बार नेगेटिव मार्किंग आप लोगों की होने वाली है। बाकी दोस्तों कल फिर मिलेंगे इसी समय, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।